बिसमिल्लाहिर रह्माने रहीम, असलाम लेकूम, कैसे हैं आप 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 सब ठीक होंगे, आज मैं आप लोगों के लिए देवड़ों की बहुत ही जबर्दस रेस्पी लेकर आई हूं जैसे पकोड़े रोल समोसे से बंदे का मूर्थ थक जाए तो उसके बाद हम इस तरह की का थोवको बना कर सकते हैं उसके लिए देतर बेखा हैं तकरीबां जीव चबादा शोर्भी ख़गर एलाकर शोड़ चास मैं चोड़ के उसका पानी में घा अटिर के स्टिया थमृटब स्विकश्व ए जिए रिमूव त फब गशनयें स्टाम गिया और साथ मैं ने dizल द के बाइल अलु कि मैं आप लिए हरुआ कोठली या चटनी कोठली अधर किस देंगे बहुत ही जबर दाइब करने वालें आप जरूर् सबीकर नहीं एगादा कि रचापने वाले जुक्त वालें यूजए सेंडर यूज़र और वीडियो स्टार्ट सेंड करने ना काँए जालें दालें 1 टीस्पून के करेब सुर्फ मिर्च पाउडर दालें नमक अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह खुला ब лेके, उसमें आलू ढालू लें चने याि आफ़ाया अईड करता है अच्छे से अच्छे से घियान सकते हैं कि अब इसके अंदर सारे चिज्दों कमेना अच्छी से मिक्स करें अब यह देए चाइए अब यह रहा हम अब से साथ करें थोड़ी थोड़ी ही हमने डाली है उपर से ताकि जितने सैलेड है वह खुबसूरत उसमें नजर आए और खाने वाले का दिल चाहे कि यह बहुत ही जबरदस चीज है अब हम इस तरह पापड़ी डाल देंगे इस से इसका जायका और ज़्यादा जबरदस हो जाता है इस तरह पापड़ी उपर से डाल दी है और उपर से इमली की चटनी इसका लिंक जो है डिस्क्रिक्ट्रे में हमने डाल दिया है आप वहां से देख सकते हमने बनाई है इसे और भी ज्यादा जबरदस हो जाएगी यह बहुत ही जबरदस एक चीज आप मैंने आपको बनाने सिखाई है जरूर बनाईएगा और इंज्वाइए कीजिएगा जहां भी रहें खोश रहें खोशियां बाटे अब मैं आप लोग से जाज जाते हूं अल्ला आफेस